सलाम अलेकुम आयूटी फैमिली कैसे आप सब लोग आये हो कि आप सब ठीक ठाक हूंगे अलहम्दलिल्ला मैं भी ठीक हूँ और आज है रमसान का बारवा रोजा तो आप लोगों को सबको बारवा रोजा बहुत-बहुत मुबारख हो और यहां पर निक्या सहरी तो मैं कर चुकी थी, सहरी करने के बाद में निक्या आज ना घर के काम, बाहर के काम काफी ज्यादा हो गए है, क्योंकि कल दिवाली का जो दिन रहेगा ना, तो इस वज़े से निक्या आज मुझे मार्केट भी जाना था, क्योंकि फिर बाद में कल लेकिन मैंने इसको पिसा करके नहीं लाई थी क्यूंके काफी टाइम हो गया था तो उस वज़े से को चक्की बंद हो जाती है ना दो पहर में शुरूर रहती है और दूप इतनी तेज है ना दूप के वज़े से निकलने के लिए बार बार सोचना पड़ रहा था लेकिन क्या करेंगे फिल हाल में फैनली मुझे जाना ही पड़ा चक्की पर क्यूंके मुझे बेसन भी पिसाना जाती हूँ और निक्या जो शर्बत है ना आज मार्केट से लेकर के आजती हूँ करके तो फर्स टाइप मैंने मार्केट का शर्बत लेकर के आई थी और यहां पर मैंने ले ली थी आलू क्योंके संड़े की दिन मार्केट रहेंगा तो इस वज़े से निक्या मैंने मुझे लगा हुआ था color color की पिचकारी क्योंकि होली जो होता है वो रंगों का टेभार होता एंचिर आप color नहीं खेलते हैं और साथी WhatsApp यहां पर अभी रमजानही शुरू है तो इन सारी मैं चक्की पर आगई थी तो चक्की पर आटापी साकर के हो चुका था और हम लोग जाने लगे थे घर यहां से मेरे उंडी में लग गई सी लग तो अभी आहरा निका रहा है पीन से पता निकलती क्या रही निकलती बहुत अंदर तक चुप गई है भूँ नुचा मत करना Nुचा मतलम की। अठी जा अच्चा ठूचा क्या? यह सोचालड क्या है वाला जिखी आया तो ख़चा कि शुप फिलेशंगो भाला य। नो मैं टर करतैती हो अचालो नोटो आतो बहुतत। जड़ी है अहिरार उकितर है उसमेरी से को झारेगल घरना लांगा तो समॉपंस है निर्घि हुआ। अन्हें रहट रहा हमेंव homepage सवार ब्लेश द। भी हम जाएवा.. घरेख के रेखें रहा है ब्लाद में किर लो इंचा बेकर बंचा नो बर्न कर रहा है यह जो हम लोग मार्केट से आये और वो लेकर किया थी ना मैं क्या कहराटे हो तो तो उसमें निकैसी बारिक सीलक होती है जो इहां पर प्शुप गई जिसे ब्लर्ड नी कर रहा हुए इस ते देर के बाद निपली है बाप्रे जान नी कर गड़ी पी इनका इस्तेमाल हो गया सब चीजों का कर लिया उस्ती है और अहरान ही निकाल की दिया खाय लगी मुझे तो नहीं अप्लि इसमें चड़ा दियो आलू बाइल करनी के लिए औ साइड में दूब जराम हो रहा है यहां पर और यह लाई ना भी पिसा के आठा तो इसमें निके इसनी चावल लाल दिया थोड़े से ज्यादा हुए इसमें चावल जो निक्या मैंने बेसन पिसाई थी लेकिन चावल के पर बेसन डाला तो उस वज़े से थोड़ा सफेद आलू भूंडे बनाने के लिए लेली हुँ चार आलू इसका देख में छिल्टा निकालते हैं निकालते हैं चलते चले गई थी क्योंकि बडूरम के लिए नमास से बारी चोप यह जावल निके रहे गया है तो अइसे पूरे तरीके से हमको यहां पर मैंने लेली हुँ समार, हरी, मिलचे, कड़ी बत्ता और प्यास एक दम से बारी चॉप कर लिए हुँ मेंने इसको इसमें निके हमक क्ष you कि can do a beginner मेरा यहां पर यह मिक्स आलू का पुरा और यहां पर मैंने मेरा नमक है मेरे को स्टेश चूसल portion to open पाइं यहां पर मेंने ले लिए ओ नमक और काली uş मिर्च कुड़ी हुई इसलह से की क्लियर हो जाए और एक स्मूथ ऐसा बैडर बन जाए इसका रहोगे मिक्स इसको हम रख देते साइड में और तब तक के यहां सब बना लेते इसके गोल गोल ऐसे पेड़े छोटे के पेड़े से जाधा बड़े बनानी की नहीं है हमको और पूरे पेड़े बना कर पहले रख साइड में एक प्लेट में यहां पर रखते जाएंगी इसको इसको इसे कासा हमको बनानी के लिए थोड़ा इजी होता है अगर यह सबसे पहले रेडी करके रखो तो बस इफ्तारी के थोड़े देर पहले इसको फ्राय कर दूंगी मैं अश्चता मेरा हाच से कानून क्या अपर में होते हैं आज जना मैंने अमदी के तरह इस तारी का नई भी जाई तो अभी आहराग जाएंगा असर की नमास पर क्या आ गया है अब मैंने यहां फर ते लंग की घरम भी बना लो छे बच रहे छे छे बचे बच जह पूरे ले गर्म हो गया है तो दूपसाया मैं तो तो दूपसाया मैं तो कदर इस नहीं है तो बस हमको इसमें इसको डूबोना है और बस इसको ऐसा डाल देता है यानि के एक एक खम ऐसा लेते जाएंगे और इसमें डीप करते जाएंगे अच्छे चारू तरफ से पोड कर लेंगे इसको और इसके अंदर हम इसको डाल देंगे सारी आलो हमले कलर हो गया इसका चेंड फटा फट से निकालते हैं अब हम इसको देखे क्या मस्त्त खुले फुले बने हुए है ना इसी तरीक्त शार आलो हो ज़े निकालने के तो यहां पर इफ्तारी के लिए ज्यादा नहीं रहना है पर इफ्तारी के लिए जब आने के पहले नहीं के दस मिनट बच्चे हुए थे तो आज मेरे पास मेना सिर्फ चार या पाँच मिनट बच्चे थे तो फिर चार पाँच मिनट में अहरा बोलने लगा लगा है जल्दी से आकर के बैठो करके तो वही मैंने फटाफट से रगदी इफ्तारी को और मैं भी बैठ गई यहां कर पासिए पासिए कि इफ्तारी हो गई एहरार अभी इफ्तार की नमाज के लिए चने के जलबी काता है इसलिए और मेरा इफ्तार के बदना हालत बुरे हो जाते है वाकिर में असा लगता है कि अब अगर सोजाना लेकिन और तो को सोने के लिए में टाइप नहीं रहता है क्योंकि अभी अगर सोजाने के बाद में एक का मेरा और बच्ता है जो की है ये कपड़े घड़ी करने का जो मैंने मिस्तर पे लाकर के अभी रख दी हूँ ये सब काम है और सभी अर्टों के काम थे ये रम्जान में तो ये सब करती हूँ बरतन होती हूँ सबसे पहले चाय पीने का दिज़ हो रहा है देखती हूँ अगर श् sound करने के बाद वरना नहीं कि आज बाहर गई थी ना तो काफी थप गई बहार जाने के वज़े से दुप दुप जाना हुआ तो और इसके बाद में सब धोने दुलाने के बाद में इक्षा का टाइम होता है ना मास पढ़ती तराभी पढ़ती और इसके बाद ऐसे सोती हुझे कुछ होशी अज़की रखा तो बस आरी में उठने के लिए निक्या एक बार आला रहा बचता है फिर आला रहा बंद करती हुझे किस को साथ होता है इसा जरूर बताना आला रहा बंद करने के बाद में फिर दस मिनट के बाद बाद बदला मेरा यही रूटीन चालू रहता है लेकिन सवा तीन तक की इधर उधर करती हो फिर उप जाती में साड़ी को तो बस अभी तक इत्ता ही था आज का व्लोग पसन आया हो तो लाइक कर दीजिए चैनल पर नाया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए मुझे आप लोगों से निक्स प्लग में तब तक के लिए मुझे इजा साफ करती हूँ तब तक के लिए अल्ला हाफीज